हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सीबीएसई ने किस तरीके से class 10th और class 12th का जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न है उसे चेंज कर दिया है। अभी तक क्या होता था, हमारा जो एनुअल फाइनल एग्ज़ाम होता था उसके बेस पे ही सब कुछ था, लेकिन अब क्या होगा कि आपके जो एग्ज़ाम है वो दो टर्म में होंगे, ठीक है, Term 1 और Term 2। कैसे कैसे ये बदलाव है इसको आप पहले से ही एक वीडियो बनाई थी हमने, उसमें आपको पहले से बता दिया था, लेकिन एक दो चीज़ें जो हैं इस सर्कुलर में जो मैंने आज पढ़ी हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको पहले से पता होगी, अगर नहीं पता है तो आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, समझें। देखिए सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो आपको ये जो सर्कुलर है वो मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपके सामने ये सर्कुलर है। अब देखिए यहाँ पे ये जो सर्कुलर था ये 5 जुलाई 2021 को डाला गया था और इसके कुछ दिनों के बाद हमने एक वीडियो बना के इसको समझाया था, ठीक है, जो न्यूज़पेपर की जो कटिंग थी उसको दिखाकर आपको समझाया था। लेकिन इस सर्कुलर में कुछ एक दो बातें ऐसी हैं जो रह गई थी, वो आपको यहाँ पे बताऊंगा। देखिए ये सबसे पहले समझ लीजिए कि ये किसके लिए, class 10th और class 12th के लिए है, Session 2021-22 के लिए। आपको पता है Session 2020-21 की अगर हम बात करें जो लास्ट ईयर का था, इसमें एग्ज़ाम नहीं कंडक्ट हो पाए हैं। क्यों? क्योंकि पेंडेमिक था, कोरोना था, कोविड था, जिसके कारण ये चीज़ें नहीं हो पाई हैं। तो इसीलिए सीबीएसई ने इस बार पहले से तैयारी कर ली है कि एग्ज़ाम करा कर ही रहेगी। और एग्ज़ाम कैसे होंगे, मान लो अगर आपके ऑफलाइन नहीं हो पाते, स्कूल में सेंटर में आपके एग्ज़ाम नहीं हो पाते, तो सीबीएसई ने तैयारी कर रखी है कि वो ऑनलाइन मोड में भी आपके एग्ज़ाम ले सकते हैं। पैटर्न को चेंज करा है, एमसीक्यू आधारित पहला जो Term 1 का एग्ज़ाम है वो एमसीक्यू पे आधारित होगा और Term 2 जो है उसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं, तो ये हम इतना तो पहले भी बता चुके थे। चलिए इसको और डीप समझते हैं। देखिए क्या बताया गया है कि ये जो स्पेशल स्कीम लाई गई है 2021-22 Session के लिए, इसके अनुसार क्या होगा, academic session to be divided into two terms with approximately 50% syllabus in each term. यानी कि आपके हर दो टर्म जो है 50% Syllabus आपके Term 1 में पूछ लिया जाएगा और बाकी 50% Syllabus जो है आपके Term 2 में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। और जो आपका Term 1 का जो एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम क्या होगा, उसमें आपके एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, एमसीक्यू बेस्ड होगा, एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, आपको उसमें से आंसर देने होंगे। और यही चीज़ें आपको यहाँ पे बताई हुई है। एक चीज़ यहाँ पे देखिए और समझिए, देखिए क्या ये Term 1 हो गया, Term 2 जो होगा आपका वो क्या होगा, Term 2 जो होगा उसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे। अब यहाँ पे ये भी बात चल रही है कि Syllabus आपका कैसा होगा। देखिए पहले तो ये था कि 2020-21 में जो लास्ट ईयर जो Syllabus था वो 30% रिड्यूस हो गया था, आप जानते होंगे, कम कर दिया गया था। लेकिन बात ये चल रही थी कि इस साल आपका Syllabus वापस आ गया है, यानी दोबारा आपको पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अब फिर से यही बातें चलने लगी है कि इस साल भी आपका Syllabus जो है वो पहले जैसा ही हो सकता है, यानी 30% कम हो सकता है, या फिर उसमें लास्ट ईयर जैसा हो सकता है बिल्कुल, या फिर हो सकता है कि जुलाई एंड तक आपको न्यूज़ मिल जाए आपके Syllabus में अगर कुछ ज़्यादा चेंज होता है तो आपको जुलाई एंड तक शायद मिल जाएगा वो, वरना आपका लास्ट ईयर जैसा Syllabus हो सकता है, ठीक है। ऐसी बातें चल रही हैं, तो ये हो जाएगा। इसके बाद देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये था एग्ज़ाम के बारे में कि एग्ज़ाम कैसे आपके होंगे। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि Term 1 जो आपका एग्ज़ाम है उस वो आपके नवंबर दिसंबर में 2021 में आपके हो सकते हैं, ठीक है, नवंबर दिसंबर में। अब यहाँ पे एक बात ये भी कही जा रही है, मान लो कि उस समय में सिचुएशन सही नहीं होती है या स्कूल में या सेंटर में एग्ज़ाम ले पाना पॉसिबल नहीं होता, तो ऐसा भी कहा जा रहा है कि एग्ज़ाम जो है आपके ऑन ऑनलाइन कराए जा सकते हैं या फिर आपके घर से ही आपके एग्ज़ाम कराए जा सकते हैं, ठीक है, ये तरीका अपनाया जा सकता है। और ये जो आपका पहला एग्ज़ाम होगा ये आपके एमसीक्यू बेस होगा, 90 मिनट का आपको समय दिया जाएगा, ये आपके लिए ये सारी बातें हैं, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर जो है वो आपके सीबीएसई के द्वारा आपके स्कूल वगैरह को सेंड कर दिए जाएंगे और और मार्किंग स्कीम वगैरह भी सेंड कर दी जाएगी, ठीक है। इसके बाद ये बहुत आगे इतना ना पढ़ें, मेन मेन मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। Term 1 हो गया, Term 2 जब है आपका, यानी कि जो आपका सेकंड टर्म जो है ये कब होगा, सेकंड टर्म आपका जो होगा ये कहा जा रहा है कि मार्च अप्रैल 2022 यानी नेक्स्ट ईयर तक ये आपका एग्जाम होगा, ठीक है। इसमें आपके क्या होगा, दो दो घंटे का आपका पेपर होगा, इसमें आपके short question long question type के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात और इन्होंने कह दी है, देखिए in case the situation is not conducive for normal descriptive examination, मान लीजिए कि अगर ऐसी सिचुएशन हो हो जाती है कि आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवा पाना पॉसिबल नहीं हो पाता, डिस्क्रिप्टिव वाला मोड जो यानी लिखित एग्ज़ाम, ठीक है, तो ऐसे में क्या हो सकता है कि आपका 90 मिनट का एमसीक्यू क्वेश्चन कराए जा सकते हैं, ठीक है, यानी कि सेकंड टर्म में भी आपके एमसीक्यू क्वेश्चन टाइप के आपसे कराए जा सकते हैं, ये कहा जा रहा है। और इसमें भी एक आपको बात बता दी गई है, मान लो सेंटर में आपके एग्ज़ाम नहीं कराए जा पा रहे हैं तो हो सकता है आपके घर से ही, आपके होम से ही आपके जो एग्ज़ाम है वो कराए जा सकते हैं। तो ये कुछ सिचुएशन ऐसी बन रही है जिसके बारे में सीबीएसई ने पहले से सोचकर तैयारी करी है और आपको ये इस सर्कुलर के जरिए बातें के जरिए ये बातें आपको बताने का प्रयास किया। अब यहाँ पे कुछ 2 3 4 तरह की सिचुएशन और बन जाती है। मान लीजिए अगर ऐसा हो जाता है कि स्कूल वगैरह आपके खुल जाते हैं, ठीक है, सिचुएशन ठीक हो जाती है, स्कूल वगैरह खुल जाते हैं, तब क्या होगा, तो आप तब आपके Term 1 और Term 2 के जो एग्ज़ाम है वो आपके स्कूल में, आपके सेंटर जहाँ पे भी पढ़ते हैं वहाँ पे आपके कराए जा सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे कराए जा सकते हैं। लेकिन मान लो कि आपके नवंबर दिसंबर के समय में, ठीक है, स्कूल क्लोज रहते हैं, बंद रहते हैं, लेकिन जो सेकंड टर्म है आपका जो कि मार्च अप्रैल तक होना है, उस टाइम पे अगर आपके स्कूल खुल जाते हैं तो क्या होगा। तो आपका ये बता दिया था कि अगर मान लो कि ऑनलाइन एमसीक्यू नहीं, सॉरी ऑफलाइन आपको स्कूल में बुला के एमसीक्यू टेस्ट नहीं लिया जा सकता, आपका पेपर नहीं लिया जा सकता, तो ऑनलाइन मोड में कराया जा सकता है या घर से आपके कराया जा सकता है, ये बातें तो आपको बता दी थी, ठीक है। तो ऐसे में ये कहा जा रहा है कि term 1 MCQ based examination would be done by student online offline, ठीक है, ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसे भी मोड पे हो या घर से कराया जा सके, तो ऐसा कराने का प्रयास रहेगा, ठीक है। और सेकंड टर्म जो होगा आपका वो आपका स्कूल में अगर उस समय में हालात ठीक होते हैं तो सेकंड टर्म आपका जो स्कूल में हो जाएगा, तो उसके सेकंड टर्म का वेटेज थोड़ा ज़्यादा दिया जाएगा, कुछ इस तरीके की बातें यहाँ पे हैं। और ऐसी भी सिचुएशन हो सकती है कि मान लीजिए मान लीजिए कि जो मार्च अप्रैल वाले आपके एग्ज़ाम होने हैं यानी टर्म टू के, उस समय सिचुएशन ख़राब हो जाती है, लेकिन Term 1 के एग्ज़ाम आपके हो, हो जाते हैं अच्छे तरीके से स्कूल में, तब क्या होगा? तो देखिए result would be based on the performance of student on term one MCQ based examination, यानी आपने जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जामिनेशन जो स्कूल में दे दिया था, सेंटर पे जाके दे दिया था, उसके बेस पे आपका हो जाएगा, इवेल्युएशन कर लिया जाएगा, और जो आपका इंटरनल असेसमेंट होगा उसके बेस पे आपको कर दिया जाएगा, ठीक है। जो वेटेज होगा आपका मार्क्स का Term 1 एग्जामिनेशन जो आपका बोर्ड द्वारा कराया गया है उसको बढ़ा दिया जाएगा, उसके अनुसार आपको मार्क्स वगैरह जो भी हैं वो दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो एक सिचुएशन ये बन सकती है। मान लो ऐसी सिचुएशन भी हो जाए कि देखिए जैसे in case the situation of the pandemic force complete closure of the school and board conducted term one and term exam are taken by the candidate from home in the session 21-22। मान लो आपके Session 21-22 में आपके सिचुएशन सही नहीं होती, Term 1 और टर्म टू के दोनों ही एग्जाम मान लो आपके घर से कराए जाते हैं, आप घर से ही देते हो, नहीं हो वहाँ सेंटर पे नहीं जा पाते, नहीं सेंटर पे आपके एग्जाम कराए जाते, तब क्या होगा? तो देखिए result would be computed on the basis on the internal assessment, ठीक है, उसके मार्क्स और आपके जो Term 1 और टर्म टू जो एग्जाम हुए थे जो आपसे लिए गए थे, ठीक है, उसके आधार पे कुछ मॉडरेशन पॉलिसी वगैरह लगा के आपका पूरा मतलब इवेल्यूशन कर दिया जाएगा, उसके आधार पे आपको जो भी मार्क्स उनको लगेगा उस आधार पे मार्क्स दे दिए जाएंगे। तो ये तीन चार सिचुएशन हो सकती है, मतलब ये भविष्य के बारे में पहले से सोच लिया गया, अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम ऐसा कर लेंगे, ऐसा नहीं हुआ तो हम ऐसा कर लेंगे। यानी कि कहने का मतलब ये है कि सीबीएसई ने इस बार सोच लिया है कि सिचुएशन चाहे कैसी भी हो, एग्ज़ाम कराने की तैयारी उनकी रहेगी, बेशक से सेंटर पे एग्ज़ाम ना कराए जाएँ, घर से ही कराए जाएँ, पर एग्ज़ाम करा लेंगे, ठीक है। और लिखित में अगर पूरा ना हो पाए, long question short question type में ना हो पाए तो एमसीक्यू ही करा लेंगे, लेकिन इन्होंने ये पूरा डिसाइड कर रखा है कि हम पेपर जो है आपके लेकर रहेंगे, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी। और ये जो ऑर्डर है आप सीबीएसई की वेबसाइट पर जा सकते हैं। देखिए सीबीएसई की वेबसाइट पर आपको जाना है, यहाँ पे शैक्षणिक ये जो अकेडमिक वेबसाइट है यहाँ पे जाना है, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। फिर यहाँ पे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा ये, ठीक है। और वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने पीडीएफ आ जाएगी, आप इसको आराम से पढ़ सकते हो। बाकी मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। और इसके बाद अब हम आपके स्टार्ट कराने जा रहे हैं Term 1 की तैयारी, क्योंकि आपका Term 1 पहले होगा, उसके बाद होगा टर्म टू। पहले तो सब कुछ एनुअल होता था, तो उसके आधार पे नहीं, Term 1 के आधार पे हम आपके एमसीक्यू क्वेश्चन बहुत सारे सब्जेक्ट के हमने करा रखे हैं और बहुत सारे नहीं कराए, वो सभी करा देंगे। तो आपके सभी सब्जेक्ट के लगभग यहाँ पे करा देंगे और जो पहले से कराए हैं उसके लिंक प्रोवाइड कर देंगे। तो इसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ, एक दो दिन में हम पूरा प्लान बनाकर आपको बता देंगे। और बाकी आप कमेंट में भी पूछ सकते हैं, कुछ बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को जय हिंद, जय भारत।